हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar and welcome to the channel CodeHelp. हम पहुंच चुके हैं लेक्चर नंबर 88 पर। यहाँ पर हम ग्राफ के साइकिल डिटेक्शन एल्गोरिथम सीखने वाले हैं। हम BFS का यूज भी करेंगे, DFS का यूज भी करेंगे। BFS और DFS हमने लास्ट के दो लेक्चर्स में सीख ली थी, उन दोनों का यूज करके हम साइकिल डिटेक्शन कर रहे होंगे इस Video के अंदर। तो जो हम पढ़ने वाले हैं इस Video में वो एक बार लिख लेते हैं। हम पढ़ने वाले हैं cycle detection in undirected graph, कि Undirected Graph के अंदर हम साइकिल डिटेक्शन किस प्रकार करेंगे, ठीक है। तो ये चीज हम यहाँ पर सीखने वाले हैं, दोनों से कोड करेंगे, सारे टेस्ट केस पास करवाएंगे और बहुत मजे आएंगे। चलो, तो मैंने बोला कि सबसे पहले ऐसा करते हैं, BFS के द्वारा सीखने की कोशिश करते हैं। हम ऐसा करते हैं, सबसे पहले BFS के द्वारा साइकिल डिटेक्ट करने की कोशिश करते हैं। मेरे पास एक ग्राफ पड़ा हुआ है, ठीक है, मेरे पास एक ग्राफ पड़ा हुआ है। मैंने कहा कि यार एक ग्राफ है जी, एक ग्राफ है जी जो कि इस प्रकार का है, ठीक है। ये तो मतलब इसके अंदर होंगे ना सारे कंपोनेंट, एक ग्राफ के अंदर बहुत सारे कंपोनेंट हो सकते हैं, मल्टीपल कंपोनेंट हो सकते हैं। तो मैंने कहा कि मान लो कि पहला कंपोनेंट इस प्रकार है कि ये रहा वन, वन से आपकी एज है टू तक, टू से आपकी एज है थ्री तक, ठीक है। पहला कंपोनेंट हो गया सी वन। एक कंपोनेंट और है इस ग्राफ के अंदर सी टू। मैंने बोला इस प्रकार का है ये, आप पहले यहाँ गए, फिर आपकी एक और नोड है, फिर आपकी एक और नोड है, यहाँ पर एक और नोड है, यहाँ पर एक और नोड है, ऐसे, और एक और नोड है, इस प्रकार। तो मैंने बोला ये हो गया आपका four five six seven eight nine. तो हमें यहाँ पर नजर तो आ रहा है कि साइकिल तो है, यहाँ पर एक साइकिल तो बन रही है, है ना, यहाँ पर एक साइकिल तो बन रही है, बट कोड वाइज कैसे पता लगाने वाले हैं ये हम यहाँ पे सीखेंगे कि कोड किस प्रकार करें कि हम साइकिल पता लगा पाए कि इस Undirected Graph के अंदर ये पूरा का पूरा एक ग्राफ है, ठीक है, इसके अंदर दो कंपोनेंट है सी वन और सी टू, इसके अंदर आपकी साइकिल प्रेजेंट है या नहीं। सबसे पहला काम जो हमें पता क्या करते हैं, हम सबसे पहले एडजेसेंसी लिस्ट बना लेते हैं इसकी। हमने बोला इसकी पहले एडजेसेंसी लिस्ट बना लो। हमने कहा वन के कॉरस्पॉन्डिंग क्या है, वन के कॉरस्पॉन्डिंग टू है, टू के कॉरस्पॉन्डिंग क्या है, टू के कॉरस्पॉन्डिंग वन और थ्री है, और थ्री के कॉरस्पॉन्डिंग टू है, ठीक है। Undirected Graph है ना, तो दोनों की दिशाओं में जाता है, जैसे यू और वी के बीच में एज है तो यू के एडजेसेंसी लिस्ट के अंदर यू के नेबर में वी भी आएगा और वी के नेबर में यू भी आएगा, that's why ये हम ऑलरेडी सीख चुके हैं पुराने लेक्चर्स के अंदर। उसके बाद हमने फोर के लिए बोला, फोर की मैपिंग किसके साथ है, फाइव के साथ है, फाइव की मैपिंग आपकी हो जाएगी फोर कोमा सिक्स कॉमा सेवन के साथ, सिक्स की मैपिंग आपकी हो जाएगी फाइव कोमा एट के साथ, सेवन की मैपिंग हो जाएगी आपकी फाइव कोमा एट के साथ, एट की मैपिंग हो जाएगी आपकी सिक्स कॉमा सेवन कॉमा नाइन के साथ, और नाइन की मैपिंग होगी आपकी एट के साथ। ये आपकी एडजेसेंसी लिस्ट होगी, किसी को समझ में नहीं आया उसको लास्ट वाले लेक्चर्स देखने पड़ेंगे, ठीक है। पहला काम तो ये हो गया, पहला काम हमने यहाँ पर ये कर लिया है, ठीक है, ये चीज हम समझ चुके हैं।
अब हमें BFS एल्गोरिथम का यूज करना है, तो BFS एल्गोरिथम यूज करनी है। उससे पहले हमारे पास एक विजिटेड एरे भी होना चाहिए, हमारे पास एक विजिटेड डेटा स्ट्रक्चर भी होना चाहिए। तो मैंने बोला कि चलो यार मैंने यहाँ पर अपना विजिटेड डेटा स्ट्रक्चर बना लिया, जहाँ पे मैपिंग स्टोर रखूंगा कौन कौन सी नोड विजिटेड है कौन सी नहीं है, ठीक है। This video is sponsored by Crio. Crio is the world's leading work experience based learning platform, जहां पर आप अपनी सॉफ्टवेयर स्किल्स को एनहांस कर सकते हैं और साथ ही साथ टॉप डेव जॉब्स भी ग्रैब कर सकते हैं। अनलाइक यूजुअल कोर्सेज, क्रायो में आप फुल स्टैक डेवलपमेंट या बैक एंड डेवलपमेंट सीखने वाले हैं, but by building industry level projects in a real developer environment. At the end of their programs आप बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बना चुके होंगे, जिससे आपका रिज्यूमे और इफेक्टिव हो जाएगा और एक स्ट्रॉन्ग गिटहब प्रोफाइल भी बन जाएगी। आप फुल स्टैक डेवलपमेंट में या बैक एंड डेवलपमेंट में क्या क्या टेक यूज करने वाले हैं वो सब भी आपको यहाँ पर विजिबल है, और साथ ही साथ आपको पर्सनलाइज्ड करियर असिस्टेंस भी मिलने वाली है ताकि आपकी ड्रीम जॉब की डबल श्योरिटी हो। आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं एक लिंक अटैच कर देता हूँ, उसको यूज करके आप maximum possible discount Crio programs पर ले सकते हैं और साथ ही साथ कुछ फ्री रिसोर्सेज को भी अनलॉक कर सकते हैं। तो फटाफट डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, लिंक को यूज करेंगे, एक प्लेसमेंट ग्रैब करेंगे और मुझे पार्टी देंगे। धन्यवाद। मैंने इसका नाम दे दिया विजिटेड, ठीक है। स्टार्टिंग में सब फॉल्स है, कोई भी नोड विजिटेड नहीं है, ठीक है, ये हो गया। इसके अलावा मैं क्या करता हूँ, इसके अलावा मेरे पास एक क्यू भी होती है, BFS के अंदर मेरे को क्यू की नीड भी होती है ना, तो मैंने क्यू बना ली। चलो, तो मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पर एक क्यू बना ली, मैंने एक क्यू बना ली, ठीक है। तो मैंने बोला जी ये मेरी क्यू है, मैंने इसको बोल दिया BFS क्यू है ये, ठीक है। ये बात भी समझ में आ गई। और क्या चाहिए होता है, इतनी चीजें हमें समझ में आ रही है, एक बार एल्गोरिथम देखने की कोशिश करते हैं और उसके बाद और चीजें समझ में आने लग जाएंगी। तो मैंने क्या बोला कि चलो विजिट करना शुरू करते हैं। लेट से मैंने यहाँ से स्टार्ट किया, तो ठीक है, मैंने पहले वन विजिट कर लिया, बहुत बढ़िया, कोई साइकिल नहीं है। फिर मैंने टू विजिट कर लिया, बहुत बढ़िया, कोई साइकिल नहीं है। फिर मैंने थ्री विजिट कर लिया, ठीक है, कोई साइकिल नहीं है, इतना पार्ट कंप्लीट हो गया। हमने क्या बोला, फिर हम फोर पे आए, हमने इसको विजिट किया, कोई भी साइकिल नहीं है। हमने फिर फाइव को विजिट किया, कोई भी साइकिल नहीं है। फिर हमने सिक्स और सेवन को विजिट किया, कोई भी साइकिल नहीं है। फिर हमने एट को विजिट किया, ठीक है, कोई साइकिल नहीं है। फिर एट ने क्या किया, एट ने सिक्स को विजिट करने की कोशिश करी और नाइन को विजिट करने की कोशिश करी। ओहो, तो यहाँ पर तो ये साइकिल बन गई, यहाँ पर तो ये साइकिल बन गई इस प्रकार, है ना। दोबारा समझते हैं इस चीज को। हमने क्या कहा, हमने बोला स्टार्टिंग किस प्रकार हुआ होगा, स्टार्टिंग में इस प्रकार हुआ होगा कि आप फोर पे आए होगे, आपने फोर प्रिंट कर दिया। फिर फोर ने बोला होगा मेरी एडजेसेंसी लिस्ट को प्रिंट करो, फोर के अंदर फाइव है, ठीक है, तो आपने फोर के बाद फाइव को प्रिंट कर दिया। अब फाइव ने बोला मेरी एडजेसेंसी लिस्ट को प्रिंट करो, वहां पे फोर सिक्स सेवन है, फोर नेग्लेक्ट हो गया क्योंकि फोर जो था वो फाइव का पेरेंट था, तो बचा क्या सिक्स और सेवन, तो फाइव ने सिक्स और सेवन प्रिंट करवा दिया, ठीक है। फिर सिक्स ने क्या बोला कि यार फाइव और एट प्रिंट करो, फाइव नेग्लेक्ट हो गया क्योंकि फाइव तो ऑलरेडी पेरेंट है सिक्स का, ठीक है, बचा क्या एट, सिक्स ने एट को प्रिंट करवा दिया, ठीक है। अब एट के पास गए, उसने बोला सिक्स सेवन और नाइन प्रिंट करो, सिक्स तो नेग्लेक्ट हो गया क्योंकि सिक्स तो एट का पेरेंट था, तो उसने बोला चलो सेवन को प्रिंट कर दो। पर जब वो सेवन को प्रिंट करने गया, सेवन तो ऑलरेडी प्रिंट हो चुका था, सेवन का विजिटेड तो ऑलरेडी ट्रू था, तो इन शॉर्ट हमें पता लग गया कि भैया यहाँ तो साइकिल है, ठीक है। एक बार ड्राई रन करके देखते हैं, एक बार ड्राई रन करके देखते हैं।
एक बार रन करके देखते हैं और और अच्छे से समझ में आ जाएगा आपको ये। मैंने क्या कहा, मैंने कहा सोर्स नोड से शुरू करते हैं। मैंने बोला स्टार्टिंग में जो मेरी सोर्स नोड है नोड है स्टार्टिंग में जो मेरी नोड है वो है वन, तो मैं यहाँ शुरू कर रहा हूँ, ठीक है, ठीक है। एक समय यहाँ पे क्या पता लगे कि हम जब भी किसी नोड को चेक कर रहे हैं और वो नोड ऑलरेडी विजिटेड है, यहाँ पर हम नेगलेक्ट कर रहे थे ना, नेगलेक्ट वाला लॉजिक था, तो पेरेंट भी ट्रैक कर रहे हैं, ओके। तो मैंने बोला एक और डेटा स्ट्रक्चर बना लो ना यार, एक और डेटा स्ट्रक्चर बनाओ जो कि मैं तुम्हारा पेरेंट ट्रैक कर रहा हूँ, ठीक है। तुमने पेरेंट ट्रैक करने के लिए भी एक और डेटा स्ट्रक्चर बना लिया, हमने इसका नाम रख दिया पेरेंट, ऐसे कि एक्स का पेरेंट वाई है, ऐसे करके, ठीक है। अब शुरू करते हैं, हम बोला सोर्स से शुरू करते हैं। हमारी पहली नोड हो गई वन, ओके। तो हम क्या करने वाले हैं, हमने सबसे पहले क्या बोला यार ऐसा करो वन को ट्रू मार्क कर दो कि वन नोड जो है वो विजिट हो चुकी है, ठीक है। अब वन का तो कोई पेरेंट होगा नहीं, है ना, इनिशियल नोड है, स्टार्टिंग नोड है, सोर्स नोड है, तो ऐसा करो वन का पेरेंट जो है वो खुद वन को ही डाल दो या माइनस वन डाल दो, ऐसा करो माइनस वन डाल दो, चलो स्टार्टिंग कर दी इससे हमने, ठीक है, ये कर दिया। उसका तुम ऐसा करो क्यू के अंदर वन को डाल दो, तुमने क्यू के अंदर वन को डाल दिया, बात समझ में आ गई, इतना काम हमने कर दिया। अब हम वन पे गए कि यार वन की एडजेसेंसी लिस्ट के अंदर क्या क्या है, उसने बोला सिर्फ टू है, ओके। तो हमने बोला ठीक है वन को हटाओ और इसकी एडजेसेंसी लिस्ट के एलिमेंट इसमें डाल दो। तो हमने क्या किया, इसमें टू डाला। टू डालने से पहले हमें चेक करना पड़ा क्या टू विजिटेड है या नहीं। हमने देखा टू विजिटेड है क्या, उसमें बोला नहीं यार ट्रू तो टू तो विजिटेड नहीं है, तो टू को टू को विजिटेड कर दो, विजिटेड कर दिया। अब टू जो था वो कहाँ से आया, वन से आया, तो आपने बोला टू का जो पेरेंट है वो क्या है, वन है, ठीक है। फिर टू को यहाँ पे डाल दिया, बहुत बढ़िया, इतनी बात समझ में आ गई। फिर हमने बोला टू की लिस्ट पे जाओ, टू की लिस्ट पे गए, यहाँ पर ये आ गया वन और थ्री। हमने चेक किया क्या वन को मैं डालूं इस क्यू के अंदर, उसने बोला यार वन को ना मत डालो क्योंकि वन जो है वो ऑलरेडी ट्रू है और वन जो है इसका पेरेंट भी है, तो अगर कोई नोड इसका पेरेंट है और ट्रू है तो उसको मत डालो, ठीक है, नेगलेक्ट कर दिया। हमने बोला थ्री को डालूं क्या, उसमें थ्री जो है वो वेस्टेड नहीं है, तो ऐसे को थ्री को वेस्टेड मार्क कर दो, थ्री का पेरेंट सेट कर दो, थ्री कहाँ से आया, टू से आया है, ठीक है, और थ्री को यहाँ पर डाल दो, ठीक है, ये बात समझ में आ गई। हमने क्या बोला थ्री की लिस्ट पर चलो, थ्री की लिस्ट में सिर्फ टू है, हमने सोचा टू को डालें क्या, टू जो है वो ऑलरेडी यहाँ पर ट्रू है कि यार वेस्टेड भी है और टू जो है वो थ्री का पेरेंट है, तो नेगलेक्ट कर देंगे। तो इन शॉर्ट हमें क्या समझ में आ रहा है, नेगलेक्ट करने की कंडीशन क्या है कि यार आप विजिटेड हो, आप ऑलरेडी विजिटेड हो एंड आप पेरेंट हो, तो नेगलेक्ट कर देता हूँ इस केस में, ठीक है, ये बात समझ में आ रही है। तो थ्री भी हट गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्यू में कुछ भी नहीं बचा हुआ। अब हम अगले कंपोनेंट पे जाते हैं, अगले कंपोनेंट पे जाते हैं, यहाँ स्टार्ट करते हैं। तो हमने क्या बोला, अब आपका सोर्स जो है वो क्या हो गया, फोर हो गया, ठीक है। हमने फोर यहाँ पर पुट कर दिया है। पुट करने से पहले क्या देखते हैं, हम फोर को ट्रू मार्क कर देंगे कि ट्रू कर दो। फोर का पेरेंट तो यार हमें पता ही नहीं कौन है पेरेंट इसका, तो हमने इसका पेरेंट जो है माइनस वन सेट कर दिया और हमने फोर को यहाँ पर डाल दिया। ये बात समझ में आ गई। हम फोर पे गए, हमने फोर की लिस्ट चेक करी, फोर की लिस्ट में सिर्फ फाइव पड़ा हुआ है। हम फाइव चेक करने के क्या फाइव वेस्टेड है, उसने बोला नहीं वेस्टेड नहीं है, तो हमने फाइव को ट्रू मार्क कर दिया। और फाइव का पेरेंट कौन है, फाइव का पेरेंट फोर है, और हमने फाइव को यहाँ पर डाल दिया।
ये बात समझ में आ गई। अब हम फाइव पे गए, वहां पर ये तीन चीजें फोर सिक्स सेवन, हमने पूछा क्या फोर को डालूं, पहली चीज तो फोर जो है वो ट्रू है और दूसरी चीज फाइव का पेरेंट जो है वो फोर है, तो इस केस में हम नेग्लेक्ट करते हैं, हमने नेग्लेक्ट कर दिया इसको। हम सिक्स पे गए, सिक्स को डालूं, सिक्स जो है वो विजिटेड नहीं है तो सिक्स को ट्रू मार्क कर दिया और हमने बोला कि यार सिक्स का पेरेंट जो है वो है फाइव और हमने सिक्स को यहाँ पर डाल दिया, ठीक है। हम सेवन पे गए, यार सेवन को डालूं, यार सेवन को डालूं क्या, तो सेवन चेक किया, क्या सेवन विजिटेड है, नहीं है, सेवन विजिटेड नहीं है, तो विजिटेड मार्क कर दो, मार्क कर दिया। सेवन का पेरेंट कौन है, फाइव ही है, हमने यहाँ पे सेवन को ही डाल दिया, बहुत बढ़िया। इस प्रकार हम कहाँ गए, अब हम सिक्स पे गए, यहाँ पर सिक्स के लिस्ट में कौन है, फाइव और एट है। हमने क्या बोला, फाइव को डालूं क्या, फाइव जो है ऑलरेडी विजिटेड है और सिक्स का पेरेंट भी फाइव है, तो हमने इसको नेग्लेक्ट कर दिया। अब बच्चा एट, एट को डालूं क्या, आपने बोला एट, ठीक है, एट विजिटेड भी नहीं है तो ऐसे करो एट को ट्रू कर दो, एट को ट्रू कर दिया और बोल दिया कि यार एट का पेरेंट कौन है, एट का पेरेंट सिक्स है और आपने यहाँ पे एट डाल दिया, ठीक है, ये बात समझ में आ गई। अब हम कहाँ गए, अब हम सेवन पे गए, सेवन की लिस्ट में गए, वहां पे फाइव और एट, फाइव को चेक किया, फाइव ऑलरेडी ट्रू है और फाइव जो है वो सेवन का पेरेंट भी है, तो भैया नेग्लेक्ट करना पड़ेगा, तो इसको हमने नेग्लेक्ट कर दिया। फिर हम एट पे गए, एट जो है वो ऑलरेडी ट्रू है बट एट सेवन का पेरेंट नहीं है, ओहो हो, तो इस केस में हमने बोला कि जब किसी का विजिटेड जो है वो ट्रू आ जाए और वो नोड जो है नॉट इक्वल टू पेरेंट हो, आपके पेरेंट भी ना हो, इस केस में हमने बोला भैया साइकिल प्रेजेंट है। तो इस केस में आके हमें पता लग गया कि साइकिल प्रेजेंट है, हमने यहाँ पर रिटर्न कर दिया ट्रू कि भैया साइकिल तो प्रेजेंट है और आपका लूप ब्रेक हो गया, फ्लो ब्रेक हो गया और आपने बता दिया कि साइकिल तो प्रेजेंट थी। बात समझ में आई? इन शॉर्ट हम पूरा का पूरा कोड BFS का सेम लिखने वाले हैं, एक इफ कंडीशन एक्स्ट्रा लग जाएगी। कौन सी इफ कंडीशन एक्स्ट्रा लग जाएगी, मैंने बोला ये इफ कंडीशन एक्स्ट्रा लग जाएगी और साथ में पेरेंट वाला डेटा स्ट्रक्चर एक्स्ट्रा लग जाएगा। कैसे लिखने वाले हैं, फटाफट एक बार कोड को चेक करते हैं और फिर आपको दोबारा समझा देंगे। सबसे पहले तो हमारे पास लिस्ट पड़ी हुई है सारी की सारी, हमारे पास लिस्ट पड़ी हुई है यहाँ पे एजेस की, नंबर ऑफ नोड है और नंबर ऑफ एजेस है, ठीक है। हमने क्या बोला, सबसे पहला काम क्या है, सबसे पहला काम है क्रिएट एडजेसेंसी लिस्ट, ठीक है। तो मैंने बोला एक फॉर लूप चलाऊं, I less than M I plus plus. Adjacency list जैसे हमने पहले सीखा था, एक अनऑर्डर्ड मैप बना लिया हमने, किस टाइप का, int comma list of int type का, इसका नाम रख दिया एडीजे। हमने बोला कि पहली वर्टेक्स निकालो, कैसे निकलेगी, हमने निकाली A D J E S I throw और जीरोथ कॉलम, ठीक है। ये ऑलरेडी सीख चुके हैं कैसे कर रहे हैं हम ये, ठीक है, पुराने लेक्चर्स के अंदर हमने बोला आई थ्रो और फर्स्ट कॉलम, ठीक है। अब क्योंकि ये Undirected Graph है तो दोनों ही दिशाओं में आपकी एज एग्जिस्ट करेगी, A D J of U dot push back v, same हम वी के लिए कर देंगे A D J of v dot push back u, ठीक है। अब क्योंकि डिसकनेक्टेड कंपोनेंट हो सकते हैं, हमने बोला to handle to handle disconnected component. जैसे हमने यहाँ पे देखा एक ग्राफ के अंदर दो कंपोनेंट थे ना, हमने एक फॉर लूप लगा दिया, फोर इंट आई जीरो से लेके आई लेस देन एन तक आई प्लस प्लस। यहाँ पे हमने क्या बोला कि अगर ये नोड जो है विजिटेड नहीं है, इफ नॉट विजिटेड आई, तो मैं क्या करूँगा, मैं कॉल कर दूंगा। किसको कॉल कर दूंगा, मैं कॉल कर दूंगा हमारे cycle is cyclic B F S वाले फंक्शन को, इसमें कुछ कुछ चीज़ें पास कर दूंगा और अगर मेरा आंसर जो है वो ट्रू आ गया तो मैं रिटर्न क्या कर रहा हूँ, मुझे आउटपुट में रिटर्न करना है एक स्ट्रिंग जिसपे येस लिखा हो, ठीक है, ठीक है, इस प्रकार। अगर सब कुछ पार हो गया और आपने रिटर्न नहीं किया तो इसका मतलब आपका साइकिल प्रेजेंट नहीं है, तो आपने यहाँ नो रिटर्न कर दिया, क्योंकि ये फॉर्मेट यहाँ पे इन्होंने मांगा हुआ इस प्रकार से, यहाँ पे देख सकते हो आप, ये बोला हुआ, ठीक है। आगे चलते हैं, विजिटेड बनाना पड़ेगा पहले तो यार, तो हमने बोला कि एक अनऑर्डर्ड मैप बना दो इंट कॉमा बूल टाइप का, जिसका नाम है विजिटेड, ठीक है, बात समझ में आ गई। इस साइकिल BFS में हमने क्या किया, हमने यहाँ पर क्या किया, हमने यहाँ पर एक तो हमारा आई पास कर दिया, एक हमारा विजिटेड वाला डेटा स्ट्रक्चर पास कर दिया और एडजेंसी लिस्ट पास कर दी, ठीक है, बात समझ में आ गई। अब हमने क्या बोला, फटाफट BFS वाला फंक्शन लिखते हैं। हमने बोला बूल इज साइक्लिक BFS, यहाँ पे तीन चीज़ें हैं, एक तो मेरा सोर्स नोड है, उसके बाद मेरा विजिटेड वाला डेटा स्ट्रक्चर है और उसके बाद एडजेसेंसी लिस्ट है। ये बात समझ में आ गई। हमने फटाफट इसको कॉपी पेस्ट कर दिया यहाँ पे, ठीक है। हमने क्या बोला, ठीक है, सबसे पहले तो मुझे पेरेंट वाला डेटा स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा, तो मैंने बोला unordered map int comma int parent, ठीक है, ये बात भी आ गई। हमने क्या बोला कि यार पेरेंट ऑफ सोर्स नोड, जिस नोड में जिस नोड में भी आया हूँ उसका पेरेंट बना दो, वो तो माइनस वन में बोला था आपको अभी जस्ट, है ना, तुमने माइनस वन लिख दिया। इस सोर्स नोड को वेस्टेड मार्क कर दो, visited of source node is equals to one, ठीक है। एक क्यू क्रिएट करो BFS के लिए, एंड टाइप की, इसका नाम रख दिया क्यू, और हमने इस क्यू के अंदर स्टार्टिंग में पुश कर दिया हमारी सोर्स नोड को। सेम हमने जैसे BFS चलाते हैं उसी प्रकार BFS चलाई यहाँ पे, while not of queue dot empty, हमने बोला फ्रंट नोड को बाहर निकालो, फ्रंट नोड को बाहर निकाला, क्यू डॉट फ्रंट करके इस नोड को पॉप कर दिया, क्यू डॉट पॉप करके। अब हमने सिंपल सी एक चीज बोली दोस्त कि ऐसा करो इसके सारे नेबर निकालो, फॉर ऑटो Neighbour belongs to adjacency list of front, इसके नेबर निकाल लिए। कंडीशन क्या थी आपकी साइकिल वाली? आपकी साइकिल वाली कंडीशन थी कि यार अगर आपका विजिटेड जो है वो ट्रू हो, if visited of neighbour is equals to is equals to true and and वो आपके पेरेंट के इक्वल भी ना हो। दोबारा दिखा देता हूँ, हमने बोला था विजिटेड अगर आपका ट्रू हो और साथ ही वो आपका पेरेंट भी ना हो, तो हमने कहा कि and and neighbour is not equal to parent of front. तो अगर ये कंडीशन फुलफिल हो गई तो इसका मतलब भैया साइकिल प्रेजेंट थी, साइकिल प्रेजेंट थी, रिटर्न ट्रू कर दो, मेहनत नहीं करनी ज़्यादा, ठीक है। एल्स इफ एक और कंडीशन क्या होगी कि अगर विजिटेड नहीं है, अगर विजिटेड नहीं है, अगर विजिटेड नहीं है, अगर आपका नेबर जो है वो विजिटेड नहीं है, तो इस केस में करना है जो हम करते आ रहे थे, क्यू में पुश कर दो इसको नेबर को और इस नेबर का विजिटेड ट्रू कर देना और इसका पेरेंट भी सेट कर दो कि parent of neighbour equals to front. इतना काम कर लिया, एंड में जाके अपना रिटर्न फॉल्स कर दो। ये पूरा ट्रैवर्स कर लिया तब भी आपका रिटर्न ट्रू नहीं कर पाया, इसका मतलब कि साइकिल प्रेजेंट नहीं है। एक बार इसको रन कर लेते हैं, कोई छोटी मोटी गलती तो ठीक कर लेते हैं। अच्छा हमें इंक्लूड करना पड़ेगा अभी तो पहले तो। तो हमने क्या किया, hash include unordered map hash include queue, ठीक है। एक बार रन करते हैं हम, एक बार रन करते हैं। उसने बोला सेमीकोलन भूल गए दोस्त आप कहीं पे। मैंने बोला कहाँ पे, उसने बोला उसने बोला उसने बोला यहाँ पे। मैंने बोला रन करो, उसने बोला करेक्ट आंसर। मैंने बोला सबमिट करके देखो फिर एक बार करेक्ट है तो, तो हमारा करेक्ट आंसर आ गया, सारे टेस्ट केस पास हो चुके हैं, ठीक है। कोड एक बार दोबारा दिखा देता हूँ हमने किया क्या। सबसे पहले हमने एडजेसेंसी लिस्ट क्रिएट की है, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पे देखा था, सबसे पहला काम हमने क्या किया था, इस ग्राफ से हमने सारे कंपोनेंट का यूज करके ये एडजेसेंसी लिस्ट क्रिएट कर ली थी, ठीक है। बहुत आसान है, ऑलरेडी सीख चुके हैं कैसे करते हैं हम ये, ठीक है। उसके बाद हमने ये, क्योंकि डिस्कनेक्टेड कंपोनेंट हो सकते हैं, है ना, जैसे इस ग्राफ के अंदर दो कंपोनेंट थे अलग अलग, एक सिंगल कंपोनेंट नहीं था, तो इसलिए हमने यहाँ पे फोर लूप का यूज कर लिया है। और उसके बाद का सारा का सारा लॉजिक सेम है जैसे हमने आपको यहाँ पर बताया, ठीक है। तो सेम हमने वही चीज़ करी है कि हम हमने एक नोड से स्टार्ट कर लिया और उस नोड को स्टार्ट करके उसका पेरेंट सेट किया, विजिट स्टेटस सेट किया, क्यू के अंदर पुश कर दिया, और उसके बाद क्यू के अंदर पुश करने के बाद सारा लॉजिक सेम है यार। आपकी कोई नोड क्यू के अंदर पड़ी हुई है, आप उस नोड को बाहर निकाल लेते हो, उसको फ्रंट के अंदर सेव कर लेते हो कि यार फ्रंट जो है मेरा वन है। फिर आप जाते हो फटाफट फ्रंट की एडजेसेंसी लिस्ट के अंदर टू पे पहुंच गए। आप टू को चेक करते हो कि क्या यार ये विजिटेड तो नहीं है, अगर ये ऑलरेडी विजिटेड है, अगर ये ऑलरेडी विजिटेड है और ये मेरे पेरेंट के इक्वल नहीं है तो भैया साइकिल प्रेजेंट है, या फिर अगर ये ऑलरेडी विजिटेड है और ये मेरे पेरेंट के इक्वल है तो नेग्लेक्ट कर दो। इस प्रकार चलते चलते हमने सारा का सारा काम कर दिया है।
बात समझ में आई? इस प्रकार हमने Cycle Detection कर ली है एक Undirected Graph के अंदर। अब बात करते हैं भैया BFS से तो कर लिया, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या है इसकी, फिर दोबारा जैसे लास्ट हमने BFS एल्गोरिथम देखी थी, सेम वही तो लिखा है, कुछ एडिशनल थोड़ी है। ये इफ कंडीशन जो है ये एडिशनल आ गई बस, तो क्या कॉम्प्लेक्सिटी में फर्क पड़ेगा? नहीं। तो इन शॉर्ट यहाँ भी आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लीनियर ही है as per the last lecture. तो BFS से समझ में आ गया। अब अगर मैं बात करूं DFS एल्गोरिथम के, DFS के द्वारा किस प्रकार सॉल्व करेंगे, मैंने बोला सेम एग्जांपल ले लो, मैंने बोला सेम एग्जांपल ले लो, उसके फिर दोबारा उसी के आधार पर करते करने की कोशिश करते हैं। तो हमने क्या बोला, हमने क्या बोला कि यार ये मान लो आपकी फर्स्ट नोड है, उसके बाद ये आपकी सेकंड नोड है, ये आपकी थर्ड नोड है, ठीक है। फिर एक और नोड, एक और नोड, एक और नोड, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर, ठीक है। Four five six seven eight nine, हमने इसको एक ग्राफ के अंदर बोल दिया कि यार ये पूरा का पूरा एक ग्राफ के अंदर आता है, ठीक है। हमने बोल दिया कि ये ग्राफ जी है जी, ये मेरा कंपोनेंट सी वन है, ये मेरा कंपोनेंट सी टू है, ठीक है। अब हमने क्या बोला, हमने आपको ये बोला कि इसको चेक करो DFS के द्वारा कि यार क्या इस ग्राफ में साइकिल प्रेजेंट है या नहीं। अगर मैं DFS करता तो क्या होता है, यहाँ से शुरू कर लिया मान लो, सोर्स ये मान लो, तो आपने वन प्रिंट किया, ठीक है, फिर आप आगे बढ़ गए, फिर आपने टू प्रिंट किया, ठीक है, फिर आप आगे बढ़ गए, फिर आपने थ्री प्रिंट किया, ठीक है, आगे बढ़ गए, खत्म हो गया ग्राफ पूरा, ये कंपोनेंट पूरा खत्म हो गया। अब सेकंड कंपोनेंट पे यहाँ शुरू किया, फोर प्रिंट किया, ठीक है, आगे बढ़ गए, है ना, यहाँ आ गए, फाइव प्रिंट किया, ठीक है, आगे बढ़ गए, यहाँ आ गए, सिक्स प्रिंट किया, ठीक है, आगे बढ़ गए, यहाँ आ गए, एट प्रिंट किया, ठीक है, आगे बढ़ गए, फिर आपने मान लो नाइन प्रिंट कर दिया, ठीक है, फिर वापस आए और फिर आपने यहाँ पर ये सेवन प्रिंट कर दिया, ठीक है, ठीक है। इसके बाद आपने क्या बोला, इसके बाद आप सेवन के बाद प्रिंट करने गए फाइव, ओके ओके। क्या फाइव सेवन का पेरेंट है? नहीं, सेवन का पेरेंट तो एट था, क्योंकि एट के बाद आप सेवन पे आए हो तो एट सेवन का पेरेंट बन गया। तो आप ऐसी नोड पे पहुंच गए जिसका विजिटेड जो है वो ट्रू है और वो आपका पेरेंट भी नहीं है। और ये कंडीशन क्या बताती है आपको, ये कंडीशन आपको बताती है कि साइकिल प्रेजेंट है, ये हमने ऑलरेडी देखा था ऊपर भी, है ना, कि विजिटेड ट्रू है और नोड आपकी पेरेंट भी नहीं है, तो आपने बोला साइकिल प्रेजेंट है। इन शॉर्ट इसको दोबारा देखते हैं एक बार, ठीक है, एक बार दोबारा देखते हैं इस चीज़ को। अगर मैं आपको ध्यान से दर्शाऊं इसको तो ये इस प्रकार हुआ कि सबसे पहले आपने यहाँ शुरू किया, आपने बोला कि यार ये मेरा पेरेंट वाला डेटा स्ट्रक्चर है, पेरेंट के अंदर मैंने क्या बोला कि वन का पेरेंट जो है माइनस वन है, ठीक है, ये हो गया। ये आपका विजिटेड वाला डेटा स्ट्रक्चर है, आपने बोला कि वन जो है वो विजिटेड हो गया, ठीक है। और यहाँ पे आपकी DFS की कॉल जा रही है, DFS की कॉल करी आपने सबसे पहले आपकी नोड वन के लिए और पेरेंट माइनस वन के लिए, ठीक है, ये बात समझ में आ गई, ये बात समझ में आ गई। आपने इसको प्रिंट करवा लिया, ठीक है, मतलब आपने इसको ट्रैवर्स कर लिया, ठीक है। इसके बाद आपकी अगली कॉल कहाँ पे गई है, वन की एडजेंसी लिस्ट के अंदर आपको क्या दिखता है, वन के अंदर जी आपका टू पड़ा हुआ है, ठीक है, आपका टू पड़ा हुआ था तो आप टू पे चले गए, आपने टू को ट्रू कर दिया और आपने बोला कि टू का जो पेरेंट है वो वन है, ठीक है, तो आपने कॉल मार दी D F S two comma one के लिए, ठीक है। फिर आप टू से थ्री पे आए, आपने थ्री को ट्रू मार्क कर दिया, आपने बोला थ्री का पेरेंट जो है वो टू है, आपने कॉल मार दी D F S.
three comma two के लिए, ठीक है। यहाँ से कुछ भी नहीं मिला आगे, वापस चले गए, वापस चले गए, ठीक है। अब आप आए अगले कंपोनेंट की स्टार्टिंग में फोर के लिए, तो आपने क्या किया, एक और DFS की कॉल मारी यहाँ पे, DFS of four comma minus one, क्योंकि फोर का पेरेंट नहीं है कोई भी, ठीक है। फोर के बाद आप कहाँ आए, फाइव पे आए, तो आपने बोला DFS of five comma four, क्योंकि फोर फाइव का पेरेंट बन गया, ठीक है। फिर आप कहाँ पे आए, सिक्स पे, आपने बोला DFS of six comma five, ठीक है, क्योंकि फाइव पेरेंट बन गया सिक्स का। फिर आप आए यहाँ पे, आपने बोला DFS of eight comma six, six जो है वो एट का पेरेंट बन गया। फिर आप आए यहाँ पे, आपने बोला DFS of nine comma eight, nine का पेरेंट बन गया आठ, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं मिला, इसके बाद आप वापस चले गए, आप यहाँ वापस चले गए। फिर यहाँ से आप कहाँ गए, एट के बाद सेवन पे चले गए, तो आपने यहाँ से एक और कॉल मारी, एक और कॉल मारी, क्या है वो DFS of seven comma eight, कि सेवन का पेरेंट भी अब आठ है। फिर आप फाइव सेवन से फाइव की तरफ जाने की कोशिश करते हो पहले, तो आपने क्या किया, DFS of five comma seven, okay okay. इस कॉल में क्या हुआ कि फाइव जो था वो ऑलरेडी प्रिंट हो चुका है, पहले ही वो वेस्टेड है, वेस्टेड मार्क्ड है, और फाइव आपका पेरेंट भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर देखिए ध्यान से सेवन का पेरेंट तो एट है। तो भैया यहाँ पर आपकी वो कंडीशन ट्रू हो गई कि भैया वेस्टेड भी ट्रू मार्क्ड है और नोड जो है वो आपके पेरेंट भी नहीं है। तो इस कंडीशन में आपने क्या बोला कि साइकिल प्रेजेंट है, तो आपने यहाँ ट्रू रिटर्न कर दिया, फिर यहाँ से भी ट्रू रिटर्न कर दिया, फिर यहाँ ट्रू रिटर्न कर दिया। ये ट्रू आपका ऊपर जाता जा रहा है, जाता जा रहा है, और यहाँ से आपने आंसर रिटर्न कर दिया ट्रू के भाई साइकिल तो प्रेजेंट है। फटाफट इसको कोड लेवल पर देख लेते हैं कि कोड लेवल में किस प्रकार चेंजेस होने वाले हैं। इसी में चेंजेस कर देता हूँ। मैंने बोला कि आपकी पहला स्टेप तो सेम रहेगा, एडजेंसी लिस्ट तो आपको बनानी ही पड़ेगी, ठीक है। इसके बाद क्या करना पड़ेगा आपको, डिस्कनेक्टेड कंपोनेंट फिर दोबारा हैंडल करने ही करने हैं, वेस्टेड एरे की भी जरूरत पड़ेगी पड़ेगी, फोर लूप लगेगा लगेगा, ये भी सेम रहेगा, ये भी सेम रहेगा। तो आपने क्या बोला, बस यहाँ पे मैं इस साइक्लिक DFS को कॉल कर देता हूँ और यहाँ पे एक फंक्शन बना देता हूँ इस प्रकार का। तो मैंने बोला बूल इज साइक्लिक DFS। यहाँ पे क्या क्या आ रहा है, यहाँ पे एक तो मेरी नोड आएगी, ठीक है, एक तो मेरी नोड आ गई, ठीक है, उसका पेरेंट भी चाहिए। मैंने बोला पेरेंट भी चाहिए, ठीक है, तो स्टार्टिंग में तो मुझे पता है पेरेंट क्या होगा, स्टार्टिंग में पेरेंट माइनस वन होगा, चलो ये भी हो गया। फिर मैंने अपना वेटेड वाला डेटा स्ट्रक्चर मंगवा लिया कि यार वेटेड डेटा स्ट्रक्चर क्या है, और उसके बाद मैंने अपनी एडजेसेंसी लिस्ट मंगा ली, ठीक है, कि एडजेसेंसी लिस्ट क्या है, ठीक है। अब क्या करना है, मैंने बोला किसी भी नोड पे आए हो सबसे पहले तो उसको वेटेड मार्क कर दो कि वेटेड ऑफ नोड जो है वो ट्रू मार्क कर दो फटाफट। इतना काम कर दिया, बहुत बढ़िया। अब क्या करना है, सेम जो DFS में करते हैं वही कर रहा हूँ, कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना। मैंने बोला इसकी सारी नोड को एक बार निकाल के लाओ कि ऑटो Neighbour belongs to what, adjacency list of node, ठीक है, ये भी हो गया। अब मैंने बोला अगर कोई नोड विजिटेड नहीं होती थी तो क्या करते थे, मैंने बोला अगर कोई नोड विजिटेड नहीं होती थी, अगर कोई नोड विजिटेड नहीं होती थी तो क्या करते थे, मैंने बोला सेम जो सेम पहले करते थे वही कर दो। आपने बोला कि आगे कॉल कर देते थे, मैंने कहा ठीक है आगे कॉल कर दो। क्या आपने बोला इज साइक्लिक DFS, और हमने क्या बोला नोड के लिए कौन सी नोड, नेबर, नेबर के लिए कॉल जा रही है, पेरेंट कौन है, जो भी करंट नोड है वो पेरेंट है, विजिटेड सेंड कर दिया और एडीजे सेंड कर दिया, ठीक। पर ये तो फंक्शन कॉल एक आंसर रिटर्न करेगी, बिल्कुल सही, एक आंसर रिटर्न करेगी, तो हमने आंसर स्टोर करा लिया कि बूल साइकिल डिटेक्टेड, क्या आगे वाला जो कंपोनेंट था उसमें कोई साइकिल मिली क्या, इसमें स्टोर कर लिया, और इसको मैंने चेक कर लिया कि यार इफ साइकिल डिटेक्टेड डिटेक्टेड तो क्या करना है, तो रिटर्न ट्रू कर देना, अगर साइकिल मिल गई तो रिटर्न ट्रू कर दो, ठीक है, ये बात समझ में आ गई। मैंने बोला एल्स केस क्या होगा, मैंने बोला एल्स केस क्या होगा, एल्स केस में क्या बोला, मैंने बोला अगर मेरा विजिटेड ट्रू हो, तो कॉमन सेंस वाली बात, अगर ये नॉट विजिटेड है तो एल्स में तो अब तभी आओगे जब विजिटेड ट्रू होगा, ठीक है। बट एक कंडीशन और चाहिए होती थी कि जो भी नोड है वो आपकी पेरेंट के इक्वल नहीं होनी चाहिए, तब मैं उसको बोलूँगा कि साइकिल प्रेजेंट है। तो मैंने यहाँ बोला कि यहाँ पे एक कंडीशन और लगा दो, वो कंडीशन क्या है कि नेबर के neighbour is not equal to parent, इस कंडीशन इस केस में रिटर्न ट्रू कर दिया सीधा, मैंने बोला साइकिल प्रेजेंट है, ठीक है मेरे दोस्त, और बाहर आके मैंने बोला रिटर्न फॉल्स कर दो यहाँ पे, ठीक है। मैंने बोला चला के देखें, चला के देखो, करेक्ट आंसर। और मैंने कौन सा फंक्शन कॉल किया है, DFS वाला फंक्शन कॉल किया था, ठीक है। सबमिट कर दूं, सबमिट कर दूं, करेक्ट आंसर आ गया। तो इस प्रकार हमने दोनों देख लिया कि DFS के द्वारा किस प्रकार साइकिल डिटेक्ट कर सकते हो और BFS के द्वारा किस प्रकार साइकिल डिटेक्ट कर सकते हो। दोनों ही चीजें आपको समझ में आ जानी चाहिए। एक बार मैं आपको ड्राई रन करके दिखाता हूं ताकि आपको और क्लैरिटी मिल जाए, ठीक है मेरे दोस्त। चलो, तो मैंने क्या बोला कि चलो फटाफट देखते हैं, एक बार एक बार फटाफट चेक कर लेते हैं। मैंने बोला कि यार ये आपकी सबसे पहले DFS की कॉल जाने वाली किसके लिए, इस वन के लिए। सबसे पहले DFS कॉल की वन के लिए, ये है आपकी नोड और माइनस वन ये है आपका पेरेंट, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। इसके लिए कॉल चलेगी, जब भी इसके लिए कॉल जाएगी, यहाँ से आपकी कॉल गई है, ठीक है। आपने सबसे पहले क्या किया है, सबसे पहले विजिटेड को ट्रू मार्क किया है, ठीक है। तो आपने क्या किया, इसके आते ही ये आपका विजिटेड वाला जो डेटा स्ट्रक्चर था, आपने बोला कि नोड वन को ट्रू कर दो, ठीक है, आपने ट्रू मार्क कर दिया, बहुत बढ़िया। इसके बाद आपने क्या किया, इसके बाद आपने बोला इसके सारे के सारे नेबर निकाल लो। तो वन के नेबर कौन थे, वन का नेबर सिर्फ टू था, वन का नेबर सिर्फ टू था, तो आपने टू को उठाया और आपने चेक किया क्या टू वेस्टेड नहीं है, तो हाँ यार इस वेस्टेड वाले के अंदर तो टू वेस्टेड नहीं है, बहुत बढ़िया। तो आप आगे के लिए कॉल कर देते हो, आगे के लिए कॉल कर देते हो, कहाँ पे कि टू कॉमा नोड, ठीक है। तो आपने आगे के लिए कॉल कर दी कि DFS ऑफ, अब नोड क्या हो गई, टू हो गई, और टू का पेरेंट क्या हो गया, ये वन हो गया, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
इसके बाद आपने क्या किया, दोबारा फंक्शन कॉल हुई, रिकर्जन था, आपने बोला कि यार इसको ट्रू मार्क कर दो, आपने टू को ट्रू मार्क कर दिया, ठीक है। इसके बाद आपने बोला इसके सारे नेबर निकालो, अब टू के सारे नेबर कौन कौन से, वन है और थ्री है, ठीक है। आपने वन को पकड़ा, पूछा क्या यार ये वेस्टेड नहीं है क्या, आपने बोला नहीं यार ये तो पहले से वेस्टेड है, तो ठीक है आप इफ के अंदर तो नहीं गए। फिर आपने बोला क्या इसका, क्या ये जो नेबर है ये पेरेंट के इक्वल है, तो उसने बोला कि हाँ यार ये पेरेंट है, तो ठीक है आप इसके अंदर भी नहीं गए, आप आगे वाले नेबर पे चले गए। अगला नेबर कौन सा, ये नेग्लेक्ट हो गया। अगला नेबर कौन सा, थ्री। आपने बोला क्या थ्री वेस्टेड नहीं है, उसने बोला हाँ यार वेस्टेड तो नहीं है, तो ऐसा करो इसके लिए कॉल कर दो। तो आपने इसके लिए कॉल कर दिया कि D F S of three comma आपका जो भी पेरेंट बन गया टू बन गया, ठीक है। आगे गए, आपने थ्री को टू मार्क कर दिया, आपने फिर थ्री की लिस्ट निकाली, थ्री के अंदर सिर्फ टू पड़ा हुआ था, टू को आपने चेक किया, टू तो ऑलरेडी वेस्टेड है और टू आपका पेरेंट है, तो ये नेग्लेक्ट हो गया, ठीक है। तो इतने में आपकी फंक्शन कॉल वापस आ गई, वापस आ गई, फॉल्स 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 करते हुए, ठीक है, फॉल्स आ गई, नहीं कोई साइकिल नहीं, कोई साइकिल नहीं है, कोई साइकिल नहीं, ठीक है। अब उसके बाद आपका फंक्शन कॉल यहाँ पे आया फोर के ऊपर, तो यहाँ पे एक और शुरू में एक और कॉल गई कि DFS मारो यार फोर के लिए, और फोर का पेरेंट जो है माइनस वन है स्टार्टिंग में, ठीक है, बहुत सही। फोर की लिस्ट निकाली, फोर की लिस्ट के अंदर सिर्फ फाइव पड़ा हुआ है, फाइव चेक किया, क्या फाइव वेस्टेड है, नहीं है, फाइव वेस्टेड नहीं है, ओके, तो आगे के लिए कॉल कर दो। तो आपने क्या बोला, ठीक है आगे के लिए कॉल कर दो, तो D F S of five comma four. फिर फाइव की लिस्ट निकाली, फाइव के अंदर पड़ा फोर, सिक्स और सेवन, ठीक है। आपने फोर चेक किया, क्या फोर वेस्टेड है, आंसर आया हाँ यार फोर तो वेस्टेड है, ये पड़ा हुआ, जब हमने ये किया था तो फोर आपको वेस्टेड हो गया होगा, है ना, तो फोर तो वेस्टेड है, और सेकंड चीज फोर आपका पेरेंट भी है, तो जब वेस्टेड हो और आपका पेरेंट भी हो तो नेग्लेक्ट कर देते हैं, ठीक है। अब सिक्स पे गए, सिक्स चेक किया, क्या सिक्स वेस्टेड है, नहीं यार सिक्स वेस्टेड नहीं है, तो आगे के कॉल कर दो। तो आपने क्या बोला कि यार ऐसा करो फाइव तो ट्रू कर देना पहले, आगे के लिए कॉल कर दो T F S of six comma five, ठीक है। जब ये वाली कॉल गई तो सिक्स को ट्रू कर देना। अब आपने सिक्स की लिस्ट निकाली, क्या सिक्स के अंदर कौन कौन है, फाइव है और एट है। फाइव जो है आपने चेक किया है, फाइव तो ऑलरेडी ट्रू है, वेस्टेड है, और फाइव जो है वो पेरेंट भी है, तो इस केस में फाइव को नेग्लेक्ट कर दिया। एट को पकड़ा, एट के केस में चेक किया, क्या एट ट्रू है, नहीं यार एट तो मार्क नहीं है ट्रू, तो आपने क्या किया, ऐसा करो आगे के लिए कॉल कर दो। आपने आगे के लिए कॉल कर दी, वो है D F S of eight comma six, आपने एट को ट्रू मार्क कर दिया, ठीक है, ये बात भी समझ में आ गई। इसके बाद क्या हुआ, आपने एट की लिस्ट निकाली, एट की लिस्ट में क्या क्या पड़ा हुआ है, एट की लिस्ट में पड़ा हुआ है सिक्स सेवन नाइन, आपने सिक्स को पकड़ा, सिक्स जो है ऑलरेडी ट्रू है, वेस्टेड है, और सिक्स जो है वो एट का पेरेंट भी है, तो नेग्लेक्ट कर दिया। आपने सेवन को पकड़ा, ठीक है, सेवन जो है वो वेस्टेड नहीं है, सेवन जो है वो वेस्टेड नहीं है, आपने आगे कॉल कर दिया कि D F S of seven comma eight, इसमें जब आप गए तो आपने सेवन को ट्रू मार्क कर दिया।
कि सेवन जो है विजिटेड हो गई अब, ठीक है? ठीक है, इतना पार्ट हो गया। हमने क्या बोला, जैसे करो सेवन की लिस्ट निकालो, सेवन की लिस्ट में क्या क्या पड़ा हुआ है, फाइव सिक्स और एट। आपने फाइव को पकड़ा, आपने देखा फाइव जो है ऑलरेडी विजिटेड है, तो फाइव जो है वो विजिटेड है, बढ़िया, एक चीज हो गई। और क्या फाइव सेवन का पेरेंट भी है? तब आंसर आया नहीं, सेवन का पेरेंट तो एट है। तो अगर विजिटेड ट्रू है और आप पेरेंट नहीं हो तो ये कंडीशन क्या दर्शाती है, ये दर्शाती है साइकिल। तो जब ये साइकिल दर्शाती है तो आपने यहाँ से रिटर्न कर दिया ट्रू, ये गया ट्रू, ये गया ट्रू, ये गया ट्रू और ये गया ट्रू। इस प्रकार आपका DFS ट्रैवर्सल हो रहा है। बात समझ में आई? टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या है भैया? मैंने बोला सेम जिस प्रकार DFS पहले करते थे उसी प्रकार की DFS, बस एक कंडीशन आईडी तो करिए, एक कंडीशन आईडी तो करिए, कुछ एक्स्ट्रा थोड़ी करती है। तो सेम कॉम्प्लेक्सिटी मैंने बोला ये भी लीनियर टाइम में हो जाएगा। बात समझ में आई? तो इस प्रकार हमने सीख लिया कि एक Undirected Graph के अंदर Cycle Detection किस प्रकार किया जा सकता है। समझ में आया? तो कमेंट सेक्शन बताएं किस प्रकार आपको लगा ये लेक्चर, अच्छा, बुरा, बेकार, बहुत अच्छा, हर चीज जो भी आपका फीडबैक हो बताएं ताकि हम और इंप्रूव कर पाएं। ये हमारा लेक्चर नंबर 88, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। और मुझे पता है अभी हम इररेगुलर चल रहे हैं, कंसिस्टेंट नहीं चल रहे हैं, थोड़ा समय दीजिए, 13 तारीख के बाद हम कंसिस्टेंट हो जाएंगे। धन्यवाद, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।